हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं mix veg kolhapuri mix veg बनाएंगे। थोड़ी तीखी स्पाइसी होती है ये, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जैसा कि आप इसका कलर और टेक्सचर देख पा रहे हो, ये कितनी टेस्टी लग रही है देखने से भी। आप बिल्कुल इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे तो आपकी सब्ज़ी भी बिल्कुल इसी तरह से बनेगी। इसमें दो से तीन स्टेप्स अलग-अलग है, बिल्कुल उसी तरह से बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले तो इसमें जो है हमने सीजनेबल वेजिटेबल ली है सारी और उन्हें हमने कट कर लिया है। तो देख लेते हैं कौन सी सब्जियां ली हैं हमने इसमें। इसमें गाजर, शिमला मिर्च, मटर, फूल गोभी, प्याज, बीन्स ली है, आलू काट लिए हैं, दो हमने फाइन चॉप कर लिए प्याज, दो प्याज लच्छे में काटे हैं और तीन हमने बड़े साइज़ के टमाटर फाइन चॉप किए हैं, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची ले ली है। अब हमने पैन में सबसे पहले तो कोल्हापुरी मसाला बना लेना है, जिसके लिए हमने दो बड़े चम्मच साबुत धनिया लिया है, एक छोटा चम्मच साबुत ज़ीरा लिया है, एक बड़ी इलायची, दो हमने दालचीनी के टुकड़े, एक जावित्री का फूल लिया है, आठ से दस हमने काली मिर्ची ली है, एक स्टार एनीस का फूल ले लिया है और एक हमने जावित्री का फूल लिया है और तीन से चार हम इसमें साबुत लाल मिर्ची डाल देंगे, क्योंकि ये थोड़ी स्पाइसी होती है इसलिए हमने काली मिर्ची भी डाली है और साबुत लाल मिर्ची भी डाली है। दो मिनट तक इसे हल्का सा भून लेना है। उसके बाद इसमें दो बड़े चम्मच खसखस के बीज डाल देने हैं और साथ में हमने तीन से चार काजू डाल दिए हैं। दो बड़े चम्मच इसमें हम नारियल का पाउडर डाल देंगे, आप चाहें तो नारियल भी डाल सकते हैं, गोला जो होता है वो। अब हमने इसे एक मिनट तक और भून लेना है। उसके बाद हमने इस मसाले को साइड में रख लेना है। अभी हम इसे पीसेंगे नहीं, इसके लिए हमें एक और चीज़ रेडी करनी है, उसके बाद ही हम इसे पीसेंगे। तो इस मसाले को हमने एक से दो मिनट तक भून लिया है। अब हमने टोटल जो भुना है इसे तीन से चार मिनट तक भूना है। साइड में रख लिया ठंडा होने के लिए। रिफाइंड ऑयल ले लिया है काफ़ी सारा एक पैन में, उसे अच्छे से गर्म कर लिया है हाई फ्लेम पर। उसमें हमने प्याज जो लच्छे में काट कर रखे थे उसे डाल दिया है। जैसे ही प्याज में झाग ख़त्म हो जाएंगे इसके हम हल्का सा चला लेंगे और जैसे ही प्याज बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा, बिल्कुल ब्राउन करना है, उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे और किचन टॉवल पर रख लेंगे जिससे इसका तेल जो है निकल जाए। अब बाकी बचे हुए तेल में हमने सब्जियों को फ्राई कर लेना है। सब्जियों में हम सबसे पहले आलू डाल दिए हैं। आलू को हमने दो मिनट तक फ्राई करने के बाद इसमें हमने फूल गोभी डाल देनी है। फूल गोभी को भी हमने दो मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इसमें गाजर डालेंगे। जिस तरह से हम फ्राई कर रहे हैं बिल्कुल वैसे ही कीजिएगा। दो मिनट तक फूल गोभी को किया है तो अब हमने इसमें गाजर डाली है। गाजर को हमने एक मिनट तक फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो गाजर थोड़ी सी मुरझा सी जाती है बहुत ज़्यादा फ्राई करेंगे तो। बस इनको फ्राई करने के बाद हमने निकाल लेना है। जो बाकी की सब्जियां हैं वो हम अलग से फ्राई करेंगे क्योंकि उन्हें फ्राई करने में थोड़ा सा कम टाइम लगता है और जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं उनका कलर भी बना रहता है। तो बस इन्हें हमने फ्राई कर लिया है, इन्हें हम निकाल देंगे। ये हमारी हाफ से ज़्यादा कुक हो चुकी है, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट तक कुक हो चुकी है।
तो अब हम बचे हुए तेल में इसमें डाल देंगे बीन्स। बीन्स को कुछ सेकंड्स तक फ्राई करने के बाद इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च को कुछ सेकंड्स तक फ्राई करने के बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज और मटर लास्ट में ऐड कीजिएगा, क्योंकि प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है और मटर को भी हमें चटकने नहीं देना है। हमने प्याज और मटर को एक साथ डाल देना है इसमें और प्याज और मटर को कुछ सेकंड्स तक फ्राई करना है और बस मतलब पैंतीस से चालीस सेकंड तक, और उसके बाद हमने इन सब्जियों को निकाल लेना है। तो सब्जियां भी हमारी सारी फ्राई हो चुकी है। तो कोल्हापुरी मसाला जो हमने बनाकर रखा था उसे हमने मिक्सी में डाल दिया है। अब हमने इसमें डाल देना ब्राउन अनियन जो कि हमने फ्राई किया था स्टार्टिंग में, लच्छेदार प्याज, वो डाल देना है और मिक्सी में हमने इसे पीस लेना है। अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, वो हम बाद में डालेंगे। ये देखिए हमने इसे पीस लिया है और अब हम इसमें दो चम्मच के आसपास पानी डाल देंगे। ज़्यादा नहीं, दो चम्मच के आसपास पानी डालिएगा और इसका पेस्ट रेडी करना है हमें। तो ये हमारा कोल्हापुरी मसाला बनकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए पेस्ट रेडी है, इससे साइड में रख लेते हैं। अब हम अब हमने जिसमें सब्जियां फ्राई की थी वही तेल लिया है। सारा तेल हमने निकाल लिया है, ओनली दो से तीन चम्मच तेल को बचाया है। तेल को अच्छे से गर्म किया है, उसमें दो तेज़ पत्ते, एक साबुत लाल मिर्ची डाली है। अब हमने इसमें कटा हुआ प्याज डाल दिया है। इस कटे हुए प्याज को ब्राउन नहीं करना है। इसमें डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट बनाकर। अब ये जो प्याज है इसे हमने ओनली दो से तीन मिनट तक भूनना है। हल्का सा, बहुत हल्का सा कलर चेंज होना चाहिए, ब्राउन नहीं होना चाहिए, क्योंकि ब्राउन अनियन तो हम पहले से ही बना चुके हैं। दो मिनट तक हमने प्याज को भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे कोल्हापुरी मसाला। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर से जो बचा हुआ मसाला है वो भी इसमें डाल देंगे। तो ये कोल्हापुरी मसाला इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है सब्ज़ी में। तो ये देखिए सारा मसाला हमने डाल दिया है। अच्छा पहले कहाँ डाली कश्मीर। अब हमने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर के साथ इसमें जाएगा नमक, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेना है इन सबको। अब इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ज़्यादा जाएगा क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तीखा नहीं होता है ज़्यादा, लेकिन कलर अच्छा आता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी हमने वो डाला है जिसमें हमने कोल्हापुरी मसाला बनाया था, उसी जार में हमने मिक्स करके पानी डाल दिया है ताकि मसाला भी वेस्ट ना हो। अब इस टमाटर को हमें अच्छे से पका लेना है। अभी हमने ढक्कन नहीं लगाना है। इसी तरह से लगातार चलाते हुए हमने इसे छः से सात मिनट तक पका लेना है।
लगातार चलाते रहना है, ये ध्यान रखिए। लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए छः से सात मिनट तक हमने इसे पकाया है टोटल। अब हम ढक्कन लगा लेंगे इसे दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद एक बार फिर से चला लेंगे। जितना आप इस मसाले को पकाएंगे उतनी ही इसमें अच्छी खुशबू आएगी, उतनी ही टेस्टी आपकी सब्ज़ी बनेगी। तो ये देखिए हमने इसे दो मिनट ढक्कन लगाने के बाद इसे दो मिनट तक पकाया है। उसके बाद अब हम फिर से इसमें ढक्कन लगा लेंगे। तो ये देखिए दो मिनट तक हमने फिर से इसे पकाया है। अच्छे से इसे चला लेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह से तेल छोड़ दिया है मसाले ने, मतलब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। अब हमने इसमें दो चम्मच मलाई के डाल दिए हैं। मलाई डालने के बाद भी हमने इसे दो मिनट तक पकाना है ढक्कन लगाकर। उससे क्या होता है, जब हम मलाई डालते हैं उससे सब्ज़ी में बहुत ही अच्छी शाइनिंग आ जाएगी और टेस्ट भी आएगा। तो दो मिनट के लिए ढक्कन लगा लीजिए। तो बस अब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है टमाटर प्याज का। तो देखिए मसाला रेडी हो चुका है हमारा, इससे खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे सब्जियां जो कि हमने अलग से फ्राई करके रखी है। सारी की सारी सब्जियां ऐड कर देंगे। सब्जियों को ऐड करने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करना है और जब हम इसे मिक्स कर रहे होंगे तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर लीजिए, नहीं तो मसाला नीचे लग सकता है, क्योंकि इसे धीरे धीरे करके फ्राई करना है हमें, क्योंकि जो हमारे आलू वगैरह है वो टूटने भी नहीं चाहिए। बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। जैसे जैसे मिक्स होती जाएगी अपने आप कुक भी होती जाएगी, क्योंकि हमने गैस की फ्लेम को लो पर रखा हुआ है। ड्राई मसाला इसलिए मिक्स करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसमें अब हमने डाल दिया है पनीर। ये हमने पचास ग्राम के आसपास पनीर डाला है। थोड़ा पनीर कट करके डाला है और थोड़ा पनीर हमने इसमें कद्दूकस करके डाल देना है और पनीर को अच्छे से मिक्स कर लेना है सब्जियों के बीच। और आप इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छा है और जो इससे खुशबू आ रही है कोल्हापुरी मसाले की, उससे हमारा पूरा का पूरा किचन महक गया है। इतनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है ये सब्ज़ी। तो अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है इसे। मतलब तीन से चार मिनट तक हमने इसे और पका लिया है मिक्स करते करते भी। अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। आप चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन कसूरी मेथी का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कसूरी मेथी को हल्का सा हमने गर्म कर लिया है अलग से। गर्म करके अब हम इसे क्रश करके डाल देंगे। क्रश करके हमने डाल दी है, जो थोड़ा बहुत ऊपर पत्ते बच गए हैं उसे हम अलग कर लेंगे। और अब हमने इसे मिला लेना है और ढक्कन लगा लेना है, गैस को बंद कर देना है और ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे ताकि कसूरी मेथी का फ्लेवर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए सब्ज़ी में। सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, तो चलिए सर्व करते हैं। अब आप इसका टेक्सचर देखिए, इसका कलर देखिए और खुशबू तो आप तभी देख पाएंगे, तभी महसूस कर पाएंगे जब आप इसे बनाएंगे। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त ये सब्ज़ी बनी है। आप इसका कलर टेक्सचर देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त सब्ज़ी बनी है। हमने इसे सर्व किया है चपाती के साथ, आप Parantha के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यमी बनी है। आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इसी तरह से सब्ज़ी को बनाकर ट्राई करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और बनाकर ट्राई करेंगे तो प्लीज़ अपनी फीडबैक शेयर ज़रूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाएगा। बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.